Hello friends, breastfeeding breastfeeding कराने से महिला और शिशु दोनों का स्वास्थ्य अच्छा रहता है। breastfeeding माँ और बच्चे दोनों के लिए ज़रूरी है। माँ का पहला गाढ़ा पीला दूध बच्चे की इम्यूनिटी को मजबूत बनाने के साथ बच्चों को स्वस्थ रखने में भी मदद करता है। माँ का दूध बच्चे के लिए अमृत समान होता है। माँ के दूध में शिशु के विकास और पोषण के लिए जरूरी पोषक तत्व होते हैं। जन्म के छह माह तक शिशु को केवल माँ का दूध ही दिया जाता है। उसके बाद शिशु के ठोस आहार की शुरुआत हो जाती है। माँ बच्चे को दो साल तक की उम्र तक दूध पिला सकती है। विश्व स्तनपान सप्ताह अगस्त के पहले सप्ताह में breastfeeding के महत्व पर जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। तो आइए जानते हैं इस वीडियो में शिशु को breastfeeding कराने से उसे क्या फ़ायदा होता है। इम्यूनिटी को करे मजबूत। माँ का दूध बच्चे की रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत बढ़ाने में मदद करता है। माँ का दूध सुपाच्य होने के कारण आसानी से पच भी जाता है और शिशु को हेल्दी रहने में मदद करता है। माँ के दूध में बच्चे के लिए सभी जरूरी पोषक तत्व होते हैं जो बच्चों को बीमारियों से लड़ने की ताकत देते हैं। शिशु का दिमाग तेज होता है। माँ के दूध से शिशु को डी एच ए मिलता है, जो शिशु के दिमाग को तेज करने में मदद करता है। breastfeeding कराने से शिशु में पहचानने की क्षमता विकसित होती है। लगातार breastfeeding कराने से शिशु का मानसिक विकास बेहतर ढंग से हो सकता है। breastfeeding शिशु को भावात्मक सुरक्षा प्रदान करता है। मोटापा को करे कंट्रोल। breastfeeding कराने से शिशु का वजन सही रहता है। कई बार माँ किसी कारण से बच्चे को अगर स्तनपान नहीं करा पाती तो ऐसे बच्चों की तुलना में स्तनपान करने वाले बच्चों का वजन सही रहता है। फार्मूला मिल्क या और किसी तरह का बाहर का दूध शिशु कई बार ज़्यादा भी पी लेता है, जिससे शिशु का अत्यधिक वजन बढ़ने लगता है। पाचन तेज होता है। शिशु को breastfeeding कराने से बच्चे का पाचन क्रिया सही रहती है। स्तनपान कराने से बच्चे हेल्थी रहते हैं। स्तनपान करने से बच्चे कम बीमार पड़ते हैं। बीमार होने पर भी अगर स्तनपान किया जाए तो बच्चे जल्दी स्वस्थ हो जाते हैं। अगर स्तनपान लंबे समय तक कराया जाए तो बच्चे को एंटीबायोटिक दवाइयों की कम ज़रूरत पड़ती है। breastfeeding कराने से बच्चे को प्रोबायोटिक्स मिलते हैं, जो शिशु के पाचन तंत्र में इन्फेक्शन को दूर रखने में मदद करते हैं। साथ ही breastfeeding कराने से बच्चों में पेट संबंधी बीमारियां होने का खतरा भी काफ़ी कम हो जाता है। डायबिटीज़ का खतरा कम। शिशु को करीब छः महीने तक स्तनपान कराने से डायबिटीज़ का खतरा तीस प्रतिशत कम हो जाता है। स्तनपान से बच्चे में सही मात्रा में प्रोटीन, विटामिन और कैल्शियम मिलने से बच्चों में बीमारियों लगने का खतरा भी कम हो जाता है। शिशु को breastfeeding कराने से कोलेस्ट्रॉल, दिल संबंधी बीमारी, सांस संबंधी इन्फेक्शन और अस्थमा इत्यादि बीमारियों से भी बचाव होता है।
फ्रेंड्स, breastfeeding शिशु के लिए संपूर्ण आहार है जो बच्चे को स्वस्थ रखने में मदद करता है। स्तनपान कराने से माँ और बच्चे दोनों की सेहत को भरपूर फायदा होता है। breastfeeding की शुरुआत जन्म के कुछ घंटों के बाद डॉक्टर से परामर्श लेकर शुरू कर सकते हैं। स्तनपान कराने से किसी में किसी भी परेशानी का अनुभव होने पर घर के बड़ों की मदद लें या डॉक्टर से अवश्य बात करें। Thank you very much.